वेलकम टू बुस्टप आज हम लोग बहुत ही अच्छा चीज सिखने वाले हैं जैसे की हम लोग अपने रैम को अपने कैसे इन्हांस कर सकते हैं बिना रैम का यूज किये हुए कहने का मतलब कि हम अपने पेंड्राइब से हम अपने स्पीड को बढ़ा सकते हैं कम्प्यूट यह चार जीवी का पेंड्राइब है और इसमें कुछ फ्री एस्पेस है तो आप चाहें तो फॉर्मेट भी कर सकते हैं अगर आपके पास कोई इसेंसियल डेटा नहीं हो इसमें तो फॉर्मेट कर दें उसके बाद यूज करें नहीं तो हम लोग यह बचे हुए स्पेस को भ सब्सक्राइब है तो यहां पर लिकाए स्पीड आप यूर सिस्टम बाई यूटिलाइजिंग अवलेबल स्पेस ऑन दो इस्टिस ठीक है तो इस डिस्ट पर जितना अवलेबल उसको यूज करेंगे तो सुरुवात में यहां पर क्या लिका हुए है तो नौट यूज क्hris एक को यूज नहीं करना सिस्टम के दुवारा यहांपर हम लोग कर सकते हैं इसको यहां पर यहां पर शाय能 कर सकते हैं अपना system को नहीं तो अ मोग दिर्येक्टी यहां पर कर सकते हैं dedicated ready boost जैसे हम लोग हम लोग यहां पर नहीं कर रहा है ठीक है और जैसे हम लोग dedicated पर click कर है यह फुरा full yüz हो जाय रहा है ठीक है और इसको applied कर देना है जैसे हम लोग apply करेंगे यह configure होगा ठीक है और एक virtual ram create हो जाएगा और जब हमारे system का speed slow होगा या हमारे जो system में लगा हुए RAM का speed कुछ space full हो जाएगा तो इसका use किया सकता है system के दवारा देखिए यहाँ पर लिखा गया है while the device is being used for the system speed reserve space will not be available for the file storage और हम इसको अब use नहीं रखी यह full हो चुका है और इसको हम लोग कोई भी file store करने के लिए इसमें हम लोग कोई भी data नहीं डाल सकते हैं इसको use नहीं कर सकते हैं यानि हमारा अब यह system use करेगा ठीक है guys इससे हम लोग अपने system का speed बढ़ा सकते हैं और जब कभी भी जैसे मैं अब इसको remove कर देता हम ठीक है try again कर रहा है continue क्योंकि यह क्या है currently यह use में है ठीक है guys तो इसको अगर हम लोग continue कर देंगे तो यह continue save to remove हो गया अब इसको remove कर लेते हैं ठीक है guys फिट से इसको insert करते हैं देखिए जैसे यह use हो जाएगा यहां पर जैसे insert होगा यह फिट से use में आ जाएगा अगर हम लोग चाहते हैं कि नहीं इसको हम अपना पहले जैसा बना दें तो फिट से right click करना है ठीक है गाइस और प्रोपर्टी पर क्लिक करेंगे यहां पर स्केनिक चल्ड़ा इसलिए थोड़ा सा slow है प्रोपर्टी यहां पर हमारा open हो जाएगा गाइस ठीक है और यहां पर ready boost में do not use कर देंगे और apply कर सकते हैं इसको जैसे हम लोग apply करेंगे हमारा डिस्क जैसे बाले जैसा हो जाएगा free तो कभी कभी क्या होता है इसके हमारे पस बहुत सारे software होते हैं जो 2GB, 4GB या 8GB RAM तक डिमांड करते हैं कि उतना RAM होना चाहिए हमारे सिस्टम में तो अगर हमारे पास internal RAM नहीं हो तो हम लोग अपने pen drive को उसके जैसा यूज कर सकते हैं थैंक्यू गाइस तो वीडियो अच्छा लाए तो प्लीज लाइक सेरें सब्सक्राइब करते हैं चैनल को थैंक्यू थैंक